Hello friends, welcome again to the world of Maths by Amir. I would say please pause this video और ये इस साल के सबसे अच्छे time and work question को solve कीजिए. मैं बुरूँँगा आप इसको please pause कीजिए और solve कीजिए. I hope आपने वीडियो को pause किया होगा, solve किया होगा. तो इस question को देखते हैं कि इस question में है क्या? आपके पास तीन लोग हैं, तीन software experts हैं, जो किसी एक project में काम करते हैं, जिसमें X का data दिया हुआ है कि X तीन दिन काम करता है और उसके वाद एक दिन छुट्टी लेता है. मतलब X करता है क्या है? काम करता है एक दिन छुट्टी लेता है. while चार दिन काम करता है और एक दिन छुट्टी लेगता है मतलब वो पांस दिन में एक ही दिन काम करता है और jet क्या करता है? पांस दिन काम करता है और एक दिन छुट्टी लेता है means छे दिन में वो पांस ही दिन काम करता है आपके पास तीन स्टेटमेंट्स दिये हुए हैं, उससे आपको कोश्चन को सॉल्व करना है, तो आपको इस कोश्चन को सॉल्व करते हैं, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, मैं वही मेथड यूज कर रहा हूं, जिसको मैंने जैट में यूज किया था, I have also taken the जैट तो सबसे पहले आपको करना क्या होता है, कि इतने बड़े कोश्चन को सॉल्व करने के पहले आपको थोड़ा सा काम होना होता है, कोश्चन को ढंग से पढ़ना होता है, और सॉल्व कर देना होता है, तो X, Y, अगर दुनों साथ काम करें, तो 6 दिन में काम खतम हो जाएगा मैं statement one दिख रहा हूँ और मैं वही method use करना हूँ जो मैंने जैट में use किया था ओकी, शो 6 दिन का काम चला है जिसमें x, x, x काम किया होगा, एक off लिया होगा और x, x काम किया होगा 6 दिन में y ने का ऐसा काम किया होगा वो y, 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 y काम किया होगा, off लिया होगा और y काम किया होगा यह statement one है फिर statement two जिसमें काम कितना हो गया एक काम कुरा हो गया statement two एक्स और जट जब काम करते हैं तो आठ दिन लगते हैं आठ दिन में क्या हुआ होगा एक्स काम किया होगा फिर ब्रेक लिया होगा एक्स तीन दिन काम किया होगा फिर ब्रेक लिया होगा जिट क्या क्या होगा जिट छे दिन काम किया होगा जिसमें वो पांची दिन कर पाएगा और ब्रेक लेगा तो आपका छे दिन होगा और दो इस नौर करेगा इसमें 6 गाम पूरा हो जाएंगा अगर में आूप करना करना स्टार्ड तो हो सकता है कुछ तो वाई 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 ऑई चार दिन पांश ऑन्ड यहाँ यही है हमारा हिसाब किताब अब मुझको पता है कि X एक दिन में X काम करता है, मैंने ये माना Y एक दिन में Y काम करता है, तो ये जो XY लिखा हुआ है, अक्चुरी ये इनकी Efficiency लिखे हुई है, तो मुझको चाहिए क्या, मुझको किसी भी कीमत पे XYZ की Efficiency चाहिए तो मैं X के Efficiency को 1 मानता हूँ, Y के Efficiency को Y और Z के Efficiency को Z और काम करवाते हैं, तो यहाँ पर देखिए 1, 2, 3, 4, 5 दिन काम किया X का Efficiency 1 है तो 5 वर्क हुआ होगा प्लस, 1, 2, 3, 4, 5 5 दिन Y काम किया, तो आपका 1 काम हो गया है, यह आपको पता है आपने 1 वर्क दिन किया है यहाँ देखिएगा, 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 दिन X काम किया है और उसके बाद 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 दिन Z काम किया है 7 देज तो इससे आपका 2 वर्क दिन हो गया है यहाँ देखिना आप 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4, 1, 2 10 देज ने Y काम किया Efficiency का Ratio निकालना है तो इसको आप बोल दिलीजिए यह First Statement है, यह Second Statement है और यह Third Statement है Fine इस दोनों का Ratio निकालते है मैं बोलता हूँ कि यहाँ पर 1 है और यहाँ 2 है, इसका मतलब अगर इसमें मैं 2 Multiply कर दूँ तो 2A मेरा B के काम के बढ़बर है यहाँ क्या हो जाएगा 10 यहाँ हो जाएगा 10Y is equal to actually 6 plus 7Z तो यहाँ से जो आपको मिलेगा यह अगर इधर आएगा और आप किसी एक भी निकाल दो आपका 10Y जो होगा अगर यह इधर जा रहा है तो यह 7Z माइनस 4 के बढ़बर है मैंने 10Y निकाल लिया और 10Y को मैं यहाँ पूट करता हूँ 7Z माइनस 4 प्लस 10Z यह ठीक है यह 3 वर्कडन के बढ़बर है तो यहाँ से आप 3 वर्कडन को आप डाल सकते हैं जो आपका इक्वल होगा 15 प्लस 15Y फाइन अब मैं निकालना चाहता हूँ कि यहाँ पर 7Z और 10Z है मिन 17Z है माइनस 4 यहाँ 15 है यहाँ 15Y है तो आप दिखें प्लस 10Y का वैलू 7Z माइनस 4 है तो 15Y का वैलू जो होगा वो इसमें आपका मल्टिप्लाई करना होगा 3 वाइ 2 से तो मैं इसमें 3 वाइ 2 से मल्टिप्लाई अगर करता हूँ तो यहाँ दिखेगा मुझे को 10.5Z और 3 वाइ 2 इसमें अगर मल्टिप्लाई होगा तो यह आपका होजाएगा माइनस 6 10.5Z अगर यह इधर आएगा तो यह दिखेगा 6.5Z और यहाँ पर यह इधर जाएगा तो यह होजाएगा 19 माइनस 6 का मतलब हो जाएगा 13 तो यहाँ से Z की जो वैलू निकलेगी वो निकलेगी 2 तो मेरा X का Efficiency 1 हो गया Z का Efficiency 2 हो गया यह Efficiency है अगर मैं यहाँ पर Z को ढाल दूँ तो 10Y जो आपका दिख रहा है वो आपका दिखेगा 14-4 का मतलब 10 तो Y का Efficiency हो जाता है 1 तो इस तरह से मैंने Efficiency निकाले थे आप Efficiency निकाल सकते हैं किसे और तरीके से भी तो आप देखते हैं बहुस एक काम में कितना हिसाब किताब लग रहा है तो एक काम का मतलब है 5 प्लस 5Y Y का वैलू 1 है तो टोटल वर्क दन में Y is equal to 1 डालने पे 10 वर्क दन होता है मिंस एक वर्क दन 10 के बराबर है कि यह मैंने निकाल दिया वर्क दन is equal to 10 और बोला गया है कि अगर तीनो साथ काम करे अगर तीनो साथ काम करे तो टोटल एफिसेंची आपकी 4 होती है तो टोटल एफिसेंची आपकी 4 होती है तो टोटल एफिसेंची आपकी 4 होती है तो टो टाम कितना लगेगा तो वर्क दन अपॉन एफिसेंची इस एक्वल और इसका अंसर है 2.5 दिस I hope it is okay So this one is the same method जिसको मैंने जैट में यूज किया था There are few bitter method कि आप यहीं से direct ratio निकाल दीजे और solve किजे बट इसको मुषको समझ मिया था जैट के बाद So this was one of the best question of time and work of the season Thanks XLRI and thanks everyone God bless you, happy learning and bye-bye